जिस नारी ने पती को पाया, उसकी नईया और सुना, पती बिना संसाना एक पति प्रत रह जगत में, अब रत है बेकार विन प्रति बित के नारी नातो, जीवन है बेकार सुना पती ही भगवान है, इसलिए पती को भगवान जाने कर, पती को भगवान माने कर उनकी सेवा करनी चाहिए पती ही है, परमेश्वर, इसलिए नारी अपने पती की सेवा कर, भगवान के मंदिर जाती हो, वहाँ पत्थर की मूर्ती होती है, और आपका जो पती है वो प्रत्यक्ष मूर्ती है, पत्थर की मूर्ती को किसी व्यक्ति ने इंसान ने भगवान बना दिया, और पती को भग कि बहुत सारी इस्त्रियां अपने पती को तो दुदकार देती हैं और मंद्रों में जाकर मूर्तियों की पूजा करती रहती है है तो जो सही के पती को ना पहचान सकी जो भगवान पती को किसने बनाएं आपको और हमें किसने बनाया भगवान ने और म Just इसलिए पती भगवान होता है पती को तना ही महत्वदो जितना भगवान को पर कुछ पत्रिया आज स्कलियों को मैं ऐसी भी है तो अपने पती का पमान कर लेती है दुदकार देती है पती को छोड़ कर चली जाती है पर पुरुष से संबन्द बना लेती है ऐसी नारिया अपना लोग पर लोग दोनों बिगाड लेती है हिस्त्री को कभी भी चलित्र से नहीं गिरना चाहिए और पुरुष को भी चलित्र से नहीं गिरना चाहिए नारी का धर्म है के पती की सेवा करे और पती का धर्म है के अपनी पत्नी का सम्मान करे आदर करे पती का धर्म है के नारी का पक्ष ले और नारी के साथ खड़ा ले और साथ कभी उस पर संकट आवे विपत्ती आए तो पत्ती उसका पहला साथ दे इसलिए पती और पतनी ये दो नहीं होते, छगड़ा वहां होता है जहां दो होते हैं, पती और पतनी एक माने गरे हैं, अर्धांग नहीं कहा गयरा, आधा अंग कुरुष और अधा अंग इस्त्री, तो दो लोग आप होते हैं इसलिए जगड़ा होता इसलिए पत्नी को इतना प्रैम करना चाहिए पती से कि वो पती को अलग ना माने अपने से और पती इतना प्रैम करें अपनी पत्नी से ये वो अपने से अलग ना माने जब तुम दोनों मिलकर एक हो जाओगे तो एक में जगड़ा कैसे हो दा, जगड़ा तो दो में हो इसलिए दो नहीं, एक हो जाओ पती ही जप है, पती ही दब है, पती ही रहे करता पती से ही पत इस तन की है, पती बिन बिपती हजार सुना पती बिना संसा मैं हूँ दासी तेरी दात्रिये काया, ओ मैया जब तक जीओ, मैं सुहादन रहू मुझे को इतना तुबर आन दे, मैं हूँ दासी तेरे दात्रिये ओ मैया जब तक जीओ, मैं सुहादन रहू करते दे, आपके करो झाल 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 झाल